ओके जी, इस एक स्पेसिफिक टॉपिक के अंदर आपको मेजरमेंट से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मैं देने वाला हूँ। वो इन्फो इन्फॉर्मेशन क्या है उसको हम देखते हैं। मैं अपनी स्क्रीन पहले आपके साथ शेयर करता हूँ, then we will have a look. यहाँ पे आप देखें एक टर्म होती है ऑपरेशनलाइजेशन, यानी कि जब भी आप किसी चीज़ को मेजर करते हैं, मेजर करने का मकसद ये होता है, मेजरमेंट जब आप लेते हैं, जिसके हमने स्केल्स ऑफ मेजरमेंट पढ़े हैं, ऑर्डिनल, नॉमिनल, हमने इंटरवल, रेशो, ये जो हमने लेवल्स ऑफ मेजरमेंट कल पढ़े हैं, इन चार लेवल्स ऑफ मेजरमेंट के अंदर एक क्वेश्चन आता है कि हम डेटा को मेजर क्यों करते हैं। डेटा को मेजर इसलिए किया जाता है ताकि हम डेटा को लेबल कर सकें। यानी कि लेबल करने के मुराद ये है कि मैं अगर आज के दौर में अपनी हाइट को मेजर करूं तो मुझे पता हो कि मेरे पास कोई स्टैंडर्ड यूनिट है, मेरे पास एक स्टैंडर्ड कोई मेथड है जिससे मैं हाइट को मेजर कर सकता हूँ। से फॉर एग्जांपल मैं लिखता हूँ सिक्स फीट। सो सिक्स फीट का मतलब ये है कि दुनिया में किसी को भी बता दो ना कि फलां बंदे की सिक्स फीट हाई है, हाइट है, उसको एक अंदाज़ा हो जाएगा कि ये एवरेज हाइट से थोड़ी सी ज़्यादा है, ठीक है। So these kind of things matter a lot. अब इसी वजह से हम मेजर करते हैं चीज़ों को। अगर आप ये कह दें कि फ़लाँ बच्चे से इसकी हाइट इतनी बड़ी है तो समझ नहीं आएगी। So we have really confined methods to measure something. लेकिन होता क्या है कि अक्सर औकात आपके पास डेटा ऐसा आ जाता है जिसको मेजर करने के लिए स्पेसिफिक मेथड्स ही मौजूद नहीं है, नो स्पेसिफिक मेथड्स। यानी कि हाइट को मेजर किया तो सिक्स फीट तो मैंने लिख दिया, लेकिन कुछ ऐसे क्वेश्चंस आते हैं रिसर्च के अंदर कि आपको मेजर करने के लिए कुछ और चीज़ों पे रिलाई करना पड़ता है, ठीक है। और इस तरह के मेथड को रिलाई करने को हम बोलते हैं ऑपरेशनलाइजेशन, यानी कि operationalization. Operationalization क्या होता है बेसिकली? ये एक प्रोसेस है of defining a fuzzy concept so that it can be measured, ठीक है। क्या होता है कि आपके पास कोई कॉन्सेप्ट है, आपने उसे मेजर करना है, लेकिन कोई डिफाइंड मेथड मौजूद नहीं है। उस कॉन्सेप्ट को मेजर करने के लिए जो स्ट्रेटजी आप बनाते हैं उसको बोलते हैं ऑपरेशनलाइजेशन। यानी कि एक साइंटिस्ट का, एक डेटा साइंटिस्ट जो डेटा कलेक्ट करते हैं या रिसर्चर जिन्होंने डेटा पे काम करना है, वो पहले डिफाइन करेंगे कि डेटा को कैसे मेजर करना है। अगर कोई स्पेसिफिक यूनिट मौजूद है तो उसमें करेंगे, मतलब वेट को मेजर करना है तो किलोग्राम होगा, अगर हाइट को मेजर करना है तो हो सकता है फीट, इंचेस या सेंटीमीटर्स हो जाए, लेकिन अगर आपने किसी और चीज़ को मेजर करना है then how will you measure, ठीक है। इसकी मिसाल मैं ऐसे देता हूँ ऑपरेशनलाइजेशन की। आप में से काफ़ी लोग जो हैं वो मेजर करना चाहते हैं स्ट्रेस को, कि यार स्ट्रेस को मेजर करने का तरीका क्या है, ठीक है। अब operationalization क्या करेगी, ये इन्वॉल्व करेगी कि किस किन किन चीज़ों के ऊपर स्ट्रेस डिपेंड करती है। से फॉर एग्जांपल मैं अपना हार्ट बीट मेजर कर सकता हूँ, हार्ट बीट, ठीक है, पहली चीज़ तो हम मेजर करेंगे हार्ट बीट, लेकिन असल में हम वो इंडिकेट कर रही है स्ट्रेस को, ठीक है। फिर इसी तरह दूसरी एक और चीज़ हो सकती है कि जब मैंने हार्ट बीट के अलावा कुछ और फीलिंग्स भी मेजर करनी है, फॉर एग्जांपल मैं बताता हूँ कि यार मैं बड़ी टेंशन में हूँ, तो वो मेरी होंगी सेल्फ रिपोर्टेड फीलिंग, ठीक है। और इस तरह आप कुछ और भी मेजर कर सकते हैं। से फॉर एग्जांपल आप ये देख सकते हैं कि सांस फूल रहा है या नहीं, ठीक है, मैंने सांस ही लिख दिया सिंपली, ये मैंने ब्रीथिंग प्रॉब्लम को बोल दिया। फिर आप और चेक कर सकते हैं कॉर्टिसोल लेवल्स वगैरह क्या हैं। ये एक बेसिकली ब्लड के अंदर आपके पास जो है वो, आ, इन एक प्रॉब एक आप कह सकते हैं कि मेजरमेंट होती है जो आप ले सकते हैं। सो, ये तीन चीज़ें जो हैं, हार्ट बीट, सेल्फ रिपोर्टेड फीलिंग्स और सांस फूल रहा है या नहीं फूल रहा, ये डिपेंड करती है और बताती है कि आपको स्ट्रेस है कि नहीं है, ठीक है। और इन चीज़ों की बेस पे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आप कितने लेवल के अंदर स्ट्रेस पे हैं। से फॉर एग्जांपल अगर एक नॉर्मल हार्ट बीट आपकी से फॉर एग्जांपल 70 है, मैं जस्ट गिविंग एन एग्जांपल, तो अगर वही हार्ट बीट आपकी लो हो जाती है तो इसका मतलब स्ट्रेस से आपका रंग उड़ गया है, फक्का पड़ गया जिसको बोलते हैं, या आपका दिल जो है वो डूब रहा है। दूसरी एक्सट्रीम ये हो सकती है कि आपकी हार्ट बीट बहुत तेज़ होगी, आपने नेक्स्ट प्रेजेंटेशन देनी है स्टेज पे जाने के लिए, आपको स्ट्रेस की वजह से आपकी हार्ट बीट तेज़ होगी, आपके हाथ कांपने लग गए हैं, आपका रंग फटक हो गया है। So these kind of things can be measured और उसको हम रिलेट करते हैं स्ट्रेस के साथ। इस एक ऑपरेशन को बोलते हैं operationalization, ठीक है। और ये कौन करते हैं? ये साइंटिस्ट करते हैं when you are collecting the data. और इस तरह का डेटा जो है वो बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होता है और इस तरह के डेटा को हम बेसिकली चेक करते हैं when we are actually analysing something. एक वेस्टर्न कंट्रीज़ के अंदर इसकी एग्जांपल दी जाती है कि आपने से फॉर एग्जांपल operationalization करते हुए आप बेसिकली पैरामीटर डिसाइड करते हैं कि कौन-कौन से पैरामीटर्स आपने देखने हैं। इसी के साथ एक और टर्म यूज होती है operationalization के साथ ही, जिसको हम बोलते हैं proxy measurements. यानी कि आपने जो चीज़ मेजर करनी है वो तो करनी है, इसके अलावा उसकी proxy क्या हो सकती है। अब अगर मैंने अपनी हाइट मेजर करनी है, सो ऑब्वियसली मेरे पास यूनिट्स हैं, लेकिन कुछ ऐसे सिनेरियो होते हैं जो हम डायरेक्ट चीज़ों को मेजर नहीं कर सकते। So we have to analyse some other thing जो उसकी proxy है। इसी की एग्जांपल मैं देता हूँ।
कि proxy का मतलब ये होता है कि क्लास में मैं अटेंडेंस लेता हूँ, मैं कहता हूँ एहसन आया, ठीक है, और कोई और बंदा उसकी proxy लगा देता है कि वो एहसन नहीं आया लेकिन और बंदा उसकी आवाज़ निकाल के कहता है यस सर, तो ये एक proxy होती है। इसी तरीके से proxy measurement भी होती है, और proxy measurement जो होती है ये बेसिकली बहुत ज़्यादा यूटिलाइज होती है इन साइड स्टैटिस्टिकल एनालिसिस। क्यों यूज़ यूज़ होती है, उसकी रीज़न ये है कि वेरिएबल ऑफ इंटरेस्ट की जब डायरेक्ट मेजरमेंट पॉसिबल ना हो, यानी कि वेरिएबल से मुराद है कि जो हमने हाइट या वेट या इस तरह की कोई चीज़ मेजर करनी है, जब उसको डायरेक्टली मेजर ना किया जा सकते, directly can not be measured, directly can not be measured, तो हम ये देखते हैं कि कौन सी ऐसी प्रॉक्सीज हैं, देन वी फाइंड प्रॉक्सीज जिनके थ्रू उन्हें मेजर किया जा सकता है, ठीक है। और ये जो प्रॉक्सीज होती हैं ये बेसिकली डिफरेंट किस्म की स्टडीज़ जो हैं आपको बताती हैं कि ये proxy फलां चीज़ के लिए बेस्ट है, और इस तरीके से हम चेक कर सकते हैं कि किस तरीके से हमने किसी एक चीज़ को डायरेक्टली मेजर करना है। मैं एक मिसाल देता हूँ, इसकी बहुत अच्छी एग्जांपल है कि अगर आपने ट्री की एज को मेजर करना है, अब आप ट्री से ये तो नहीं पूछेंगे हाँ भाई कितने सालों के हो गए हो, या उससे ये कहेंगे अपनी डेट ऑफ बर्थ बताओ या डेट ऑफ सोइंग बताओ, it can not tell you. So आप क्या करते हैं, उस ट्री की एज, उसके ऊपर जो उसकी लकड़ी होती है या तना होता है, उसकी बेसिकली आप रिंग्स की बेस पे ट्री की एज बताते हैं। सो बेसिकली हम काउंट करते हैं रिंग्स और उनकी डेप्थ और उनकी डिफरेंट किस्म का डायामीटर, और एट द एंड हमारे पास क्या आता है, एज आ जाती है ट्रीज की। सो ये हमारे पास क्या होता है, ये एक proxy measurement होती है। इसी तरीके से हमारे पास डिफरेंट और किस्म की proxy measurements भी होती हैं और operationalization के अंदर और भी चीज़ें यूज़ होती हैं। से फॉर एग्जांपल यूरोप के अंदर या डिफरेंट कंट्रीज़ के अंदर रूल है कि आप ड्रंक एंड ड्राइव नहीं कर सकते। तो ये नहीं होता कि जो पुलिस वाला रोकते हैं कि हाँ भाई ये मेरे पास एक मशीन है, इसी के अंदर आप ऐसे ब्लो करो अपनी जो सांस है, देन वी विल टेस्ट। नहीं, वो पहले क्या करते हैं, वो पहले ऐसे उंगली सामने रखते हैं और कहते हैं हाँ भाई अब अब मुझे बताओ ये कितने हैं, ठीक है। या वो इस तरीके से कहते हैं इसको ट्रैक करो, या वो ये कहते हैं एक टांग पे खड़े होकर दिखाओ, या वो ये देखते हैं कि उसका रंग उड़ गया है। So based on those kind of proxy measures या operationalization के थ्रू जो उन्होंने चीज़ें फाइंड आउट की हैं, दे कैन से कि ये बंदा ड्रंक ड्राइवर है या नहीं है, ठीक है। So these kinds of proxy measures are very important whenever you are dealing with some kind of data. इस वजह से इनको ज़रूर अपने मद्देनज़र रखा करें whenever you are dealing with something. Okay, तो अभी तक अगर आपने इस वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब नहीं किया तो please do it, that would be very good for me, very good for me, yeah, something like that, cool.